एलो फ्रेंज आज की इसे वीडियो में हम आपको ट्यूर देने वाले हैं केमरा की आन बान और आपके लिए हमेशा महरवान ट्राइपोड फैक्टरी प्रोडक्शन तो दोस्तों आज की इसे नौलेज से बलबलाती हुई वीडियो में आप देखोगे ट्राइपोड की में ट्यूट्स का यूज करके तयार करते हैं जिनका डायमेटर एक दूसरे से डिफरेंट होता है एक मशीन द्वारा जरूरत के अकोर्डिन इन्हें फिक्स साइज में कट कर लिया जाता है अगली प्रोसेसिंग में स्पाइडर कंपोनेंस यानि जिन पर इन ट्यूब्स को ट्राइ शेप में लगाया जाएगा उसके मैनुफेक्टिरिंग एंड कटिंग डोनों की जाती हैं अब आगे एक प्रेशरलाइज मशीन का यूज करके इन ट्यूब्स को एक के अंदर एक को इंसर्ट करके स्पाइडर के साथ ट्राइगोनल शेप में आटेच कर दिया जात एक तरफ CNC मशीन इन स्पाइडर को एक स्पेसिफिक शेप देती हैं ताकि ये ट्यूब्स इसमें फिट हो सकें टीनों ट्यूब्स को क्लीन एंड नीड तरीके से इंसर्ट करने के बाद स्क्रू एंड लोग की हेल्प से एक साइट जोइंट कर दिया जाता है दूसकों अभी ट्राइपोड अगली फेस की प्रोसेसिंग के लिए एक डम तहियार है बट अगली प्रोसेसिंग से पहले वरकर द्वारा इसके एक बार ओल टेस्टिंग की जाती है नेक्स्ट फैज में इन ट्यूब्स को एक लाजर प्रेंटिंग मशीन में बेजा जाता है जो ओबिसले कंपनी का नाम ही ब्रेंड करेगी कुछ हमारा चेहरा नहीं अब पुना वही वरकर इन सभी लेक्ट से की एक से साथ स्क्रूइंग करता है अगली प्रोसेसिंग में ट्राइपोड के हेड की एसेंब्लिंग किये जाती है देखे जरा किस तरह यह मौतरवा यहां पर इन ट्राइपोड हेड से की फटा फट एसेंब्लिंग कर रहे है वाकर जब यह head assembling complete हो जाती है तो worker इसे tripod column के साथ attach कर देता है और final assembling में अभी से tripod head को भी tri leg spider पर attach कर दिया जाता है और उस तो final testing के साथ यह tripod अब ready है आपके camera को सहारा प्रदान करने के लिए कर दो कर दो कर दो जाता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जाता है कर दो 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 कर झाल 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 झाल